Hello fabulous people, welcome back to my channel. काफ़ी दिनों से मैंने आपके साथ कोई भी वीडियो शेयर नहीं करी है, तो चलिए इस बार मैं आपके लिए नेक के डिज़ाइन की एक वीडियो लेके आई हूँ, जिसकी लंबाई हम यहाँ पे 11 इंच तैयार रखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसी के साथ। हमने यहाँ पे पेपर पेस्टिंग का यूज़ किया है, जिसमें कि हम यहाँ पे आप देख सकते हैं 11 इंच की हमने इसमें लंबाई ली है और चौड़ाई हमने यहाँ पे 3.5 इंच रखी है। सेम निशान हम ऊपर भी लगा लेंगे और इसका गोल गला बना लेंगे। 3.5 इंच की चौड़ाई के बाद हम वहाँ पे 1.5 इंच का निशान और मार्क कर लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं 11 इंच की लंबाई। जो हमारा 1.5 इंच बाहर वाला निशान है हम उस पर गोल शेप दे देंगे और सेम वैसी ही शेप हम यहाँ पे 3.5 इंच वाली लाइन पे भी दे देंगे। जो हमने ये 1.5 इंच का बीच में मार्जिन लिया है, इसमें हम अपने नेक का डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसे कट करते हैं। हम यहाँ पे बाहर वाली पट्टी कट कर रहे हैं क्योंकि हमें उसी का ही गला बनाना है। सूट में गले को पिनअप करने के बाद हम इसकी सिलाई कर लेंगे। तो आप भी इस बात का ध्यान रखें कि आप या तो पहले उसे कच्चा कर लें या पिनअप करके तभी अपने सूट के गले की सिलाई करें, अगर आप इतना ही बड़ा गला बना रहे हैं तो। आप देख सकते हैं हमने सिल लिया है और सिल के अपने बैक नेक को पहले हम तैयार कर लेंगे, बाहर वाले हिस्से को, उसके बाद हम उसके अंदर के हिस्से को तैयार करेंगे। इसमें छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे और उसे पलट के सिल लेंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। सेम इसी तरीके से ही आप बनाइएगा। अगर आपको इसकी लेंथ छोटी रखनी है तो आप छोटी लेंथ भी रख सकते हैं। 1.5 इंच के डिज़ाइन के मार्जिन में आप 1 इंच, आधा इंच तो नहीं, 1 इंच तक ही रख सकते हैं। इससे ज़्यादा आप कम करेंगे तो आपका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा नहीं दिखेगा। अब हम एक प्लेन पेपर ले लेंगे और सेम यही डिज़ाइन उस पर भी ड्रॉ कर लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। पहले हमने बाहर वाली लाइन ड्रॉ करी है और आधा इंच का मार्जिन उस लाइन के बाहर हमने ले लिया है पूरी साइड। उसके बाद हम यहाँ पे 3.5 इंच वाला निशान ड्रॉ कर लेंगे पूरी गोलाई में ही। आप चाहे तो न्यूज़पेपर का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे वाइट शीट ली है आपको समझाने के लिए। अब हम 1.5 इंच के हाफ में निशान लगा लेंगे अपने नेक में, बिल्कुल बराबर बराबर, जैसे कि आप देख सकते हैं। डिज़ाइन बनाने के लिए हमने यहाँ पे सूट से मैचिंग की डार्क कलर में नेवी ब्लू कलर की पट्टियाँ बनाई हैं। इन पट्टियों की चौड़ाई हमने आधा इंच तैयार रखी है और इसकी जो लंबाई है वो हमने अपने नेक के डिज़ाइन से नाप के आधा आधा इंच दोनों साइड एक्स्ट्रा लिया है। इनको बराबर अपनी डिज़ाइन पे रखते हुए हम इसके बीच में जो हमने सेंटर मार्क करा था उस पर हम सिलाई करते रहेंगे साथ साथ।
हम यहाँ पे पक्की सिलाई ही कर रहे हैं। तो सेम अपने नेक के डिज़ाइन में अपनी पट्टी, सारी पट्टियों को बराबर रखते हुए हम इसकी पूरी सिलाई कर लेंगे और उस पर उसी सिलाई पे हम यहाँ पे 2-3 बार और सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद हम एक एक पट्टी को रखते हुए एक पट्टी राइट और एक पट्टी लेफ़्ट ऐसे करते हुए इसकी आधा इंच की साइड में भी सिलाई कर लेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब हम लेफ़्ट साइड की पट्टियों को पकड़ते हुए उस पर पक्की सिलाई कर रहे हैं। इसी के साथ हमारा डिज़ाइन तैयार है। डिज़ाइन बनने के बाद हम इसमें से एक्स्ट्रा पेपर को कट कर लेंगे, सिर्फ हाफ इंच का मार्जिन अंदर की तरफ रखते हुए। सेम हाफ इंच का मार्जिन हम बाहर की तरफ रख रहे हैं। सूट के कपड़े की उरे पट्टी कट करने के बाद हम अंदर के नेक को तैयार करेंगे। तो अंदर के नेक की जो हम सूट की पट्टी तैयार करके लगाएंगे वो सिर्फ हमारी आधा इंच की ही होगी। आप चाहे तो यहाँ पे 1 इंच भी रख सकते हैं इसकी चौड़ाई को। मैंने यहाँ पे आधा इंच ही रखी है, सिर्फ एक्स्ट्रा मार्जिन को कवर करने के लिए। जैसा कि आप देख सकते हैं, उल्टी तरफ से सिल के हम सीधी तरफ इसको पलट लेंगे। ध्यान रहे कि आपकी जो सिलाई है वो इसमें ना दिखे। मुझे इसको फोल्ड करने में थोड़ी सी परेशानी हो रही, तो आप भी एक पिन की हेल्प से इसको फोल्ड करें, क्योंकि विदाउट पिन ये फोल्ड नहीं हो रहा था, कपड़ा ऊपर नीचे जा रहा था। तो इस वजह से आप भी एक पिन की हेल्प से इसको पलट के तैयार कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारी अंदर की पट्टी तैयार है। हमारा डिज़ाइन बन चुका है। अब हम इसे मेन गले के साथ जोड़ेंगे। तो सेंटर का निशान लगाने के बाद हम इसे मेन गले के साथ पिनअप कर देंगे और इसकी सिलाई कर लेंगे साइड्स में। जैसा कि आप देख सकते हैं, जो निशान हमने अपने पेपर पर लगाया था हम उसी पे ही नेक को रखते हुए सिल लेंगे। सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी सिल लेंगे। डिज़ाइन को गले में सिलने के बाद हम एक्स्ट्रा पेपर को इसमें से निकाल देंगे अच्छे तरीके से और इसी के साथ हमारा नेक का डिज़ाइन तैयार है। आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।